गाइज आज की इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जहां पर हम सबसे पहले बात करेंगे यहां पे bitcoin halving के टाइमिंग के बारे में कि यहां पर bitcoin halving से क्या कितना इफेक्ट पड़ सकता है मार्केट में। इसके साथ साथ में यहाँ पर काफ़ी बड़ी मात्रा में टोकन्स अनलॉक हो रहे हैं, उसके बारे में बात करेंगे। इसके साथ साथ में कौन से बेटर कॉइन हो सकते हैं आपके लिए invest करने के लिए, तो उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं bitcoin halving के बारे में। तो अराउंड छः महीने के अंदर अंदर अपने को bitcoin halving देखने को मिल सकती है। जो भी आप यहाँ पे टाइमिंग देख रहे हैं, आप किसी भी वेबसाइट पे जाके देखते हैं, मैं यहाँ पे बाइनेंस एकेडमी का यूज़ कर रहा हूँ जहाँ पे 194 डेज यहाँ पे शो कर रहा है, बट ये एग्जैक्ट टाइम नहीं है। इस टाइम के आसपास में यहाँ पे bitcoin halving होगी, मतलब कि एक सौ चौरानवे दिन है, वहाँ पर एक सौ पंचानवे दिन भी हो सकते हैं और 180 दिन भी हो सकते हैं। तो इसी टाइम फ्रेम के आसपास में यहाँ पे हमें bitcoin halving देखने को मिल सकती है। और इसका जो इफेक्ट है वो या तो halving से पहले हमें bitcoin मार्केट के अंदर अगर bitcoin ऊपर जाता है तो डेफिनेटली पूरा क्रिप्टो मार्केट ऊपर जाएगा, तो क्रिप्टो मार्केट में काफ़ी बड़ी हलचल देखने को मिल सकती है halving से पहले। अगर halving से पहले कुछ नहीं होता है तो डेफिनेटली कि जैसे ही halving ख़त्म होगी उसके एक दो महीने बाद में हमें बहुत बड़ा मोमेंट देखने को मिलेगा। तो halving पे आपको नज़र रखनी ज़रूरी है, बहुत ही कम दिन अभी बाकी है। और हम यहाँ पर इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करें, यहाँ पे टोकन अनलॉक के बारे में हमने ऑलरेडी एक दो वीडियो बनाए कि यहाँ पे बहुत बड़ी क्वांटिटी के अंदर टोकन अनलॉक हो रहे हैं। और सबसे बड़ा टोकन अनलॉक यहाँ पे साइबर का आ रहा है, साइबर कनेक्ट जो टोकन है उसका सिर्फ और सिर्फ अभी तक सिर्फ और सिर्फ बारह परसेंट ही टोकन अनलॉक हुए हैं और ग्यारह परसेंट मतलब कि 5.71 मिलियन के आसपास का टोकन अनलॉक आ रहा है विद इन टू डेज़ के अंदर। तो इससे काफ़ी ज़्यादा अवेयर रहना आपको। ये जो फ्लो टोकन हो गया, ये दूसरे टोकन आपको मैं बताऊं, एक्सेस टोकन हो गया, एक्सेस में तो काफ़ी सिक्सटी सेवन परसेंट हो रखा, बाकी फिर भी काफ़ी बड़ी बड़ी unlocking यहाँ पे आ रही है। इसके साथ साथ में यहाँ पर जो अकाला है टोकन, एसी है टोकन, इसमें भी काफ़ी unlocking बाकी है। और जो जो टोकन में आप लोग इस वेबसाइट को मैं आपको बता देता हूँ और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगा, token dot unlocks dot app, इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना, आपको इसको और यहाँ पे बुकमार्क करके रखना है, क्योंकि ये जो unlocking आ रही है, जैसे कि मैं एक ही एग्जांपल जो टॉप एग्जांपल मैं दे दूं कि साइबर कनेक्ट है, जो साइबर टोकन है, ये ऑलरेडी आप देखोगे बाइनेंस और टॉप टॉप एक्सचेंज पे लिस्टेड है, पैनकेक स्वैप पे भी है, यूनिस्वैप पे भी है। तो यहाँ पर देखिए 24 घंटे के अंदर अंदर इसमें भी काफ़ी हलचल हो रही है। और टोटल अगर ऑल ओवर देखें तो ये टोकन का आपको सिर्फ एक एग्जांपल दूं कि सिर्फ और सिर्फ ग्यारह सॉरी सिर्फ तो सिर्फ बारह परसेंट यहाँ पे अनलॉक हुआ है और ऑल टाइम हाई से ये ऑलरेडी सेवेंटी सेवन परसेंट गिर चुका है। अगर इसकी सारी unlocking होती है तो इसकी क्या हालत होगी। तो ऐसे टोकन चाहे आपको कितने भी पोटेंशियल लगते हो, ऐसे टोकन से आपको हमेशा दूर रहना है। ये कॉइन हो सकता है कि आपको शॉर्ट टर्म में बीस तीस परसेंट इवन आपको टू एक्स भी दे दे, बट ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे टोकन नहीं है। आप लोगों को इन चीज़ों को ध्यान रखना है। बहुत सारे टोकन है, जैसे ऑप्टिज्म का मैं बार बार वीडियो बना रहा हूँ, ये भी गिरते ही जा रहा है और इसकी भी बड़ी unlocking आ रही है और सिर्फ और सिर्फ ये अठारह परसेंट ही अनलॉक हुआ है। और अभी बहुत बड़ी बड़ी टू पॉइंट सेवन फोर मतलब कि अट्ठाईस मिलियन के आसपास की यहाँ पे unlocking आ रही। तो ऐसे टोकन से G M T, D Y D X, ऐसे टोकन से आपको अभी के लिए तो काफ़ी बचना है। I am x का मैं कब से बुल मार्केट से ही I am x का वीडियो बना रहा हूँ कि यहाँ पर बहुत बड़ी unlocking है और इनकी लगातार unlocking आ रही हो। प्राइस आप हालत देख लो, जो कॉइन सिर्फ और सिर्फ तीन चार डॉलर था और वो आज जीरो पॉइंट फाइव डॉलर पे आ गया। तो इन टोकन से थोड़ा सा दूर रहो, जिनकी भी unlocking आ रही है आप इसको इस वेबसाइट को बुक मार्क करके रख सकते हो। अभी हम बात करें कि आप किस तरह से crypto में invest कब करें या किस कॉइन में कर सकते हैं, तो अभी मैं मार्केट बता दूं कि वन, आ, सिर्फ वन ट्रिलियन के आसपास का बचा है और इससे भी नीचे गिर सकता है। तो अभी आप लोगों को थोड़ा जितना ज़्यादा हो सके आप यूएसडीटी में रहो, आपको बहुत बड़ा मौका मिल सकता है आने वाले टाइम के अंदर। और अभी ज़्यादा कुछ भी जल्दबाजी नहीं करनी कॉइन्स में। और invest करने की बात करें तो अभी देखिए जो मार्केट आएगा, अभी जो बुल मार्केट आएगा उससे पहले मार्केट में काफ़ी बड़ी नई चीज़ें आने वाली। जैसे अभी आप ये सोच रहे हो कि मैं गेमिंग प्रोजेक्ट में डाल दूं, बट क्या पता जो नया फोमो आने वाला है वो डीफाई का हो या किसी अदर, जो अभी अपन ने देखा होगा कि आ, आप लोगों ने देखा है कि बिटकॉइन ऑर्डिनल्स का काफ़ी हाइप क्रिएट हुआ था, जहाँ पे सिर्फ लोगों ने दस डॉलर डाल के हज़ारों डॉलर अर्न कर लिए थे। तो इसी तरह से आप लोग एक मौके का इंतज़ार करो किसी भी कॉइन में। जैसे अभी आ, आप ये सोच रहे हो कि कई लोग ये बोल रहे हैं सोलाना में डाल दें, कार्डानो, dogecoin, ट्रॉन, और ये कॉइन क्या है कि ऑलरेडी पुराने हो गए हैं, जैसे पोलका डॉट और लाइट कॉइन, इन कॉइन में डालने का कोई सेंस नहीं है। आप सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा ये ट्राई करो कि आपका फंड यूएसडीटी में रखो और जो नया इनोवेशन आ रहा है उसके अंदर डालने की कोशिश करेंगे हम आने वाले टाइम में। अभी ज़्यादा कहीं पे भी कोई invest नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ यूएसडीटी के अंदर ही होल्डिंग रखनी है, क्योंकि फोमो किस वे में आएगा, क्या चीज़ में आएगा ये किसी को भी नहीं पता, कौन सी चेन पे आएगा ये भी अपने को नहीं पता है। तो ट्राई करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा फंड अपने पास रखो यूएसडीटी में, और ट्राई करो कि अगर आपको ज़्यादा invest करना तो जो डी फाई कॉइन्स है, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस हो गए हैं, डिसेंट्रलाइज चीज़ें आ रही है, उसके अंदर आप डालो। जैसे यूनिस्वैप हो गया, फाइल कॉइन में भी थोड़ा सा ले सकते हैं। आ, ये बाकी जो बड़ी बड़ी unlocking है, एप्टोस में भी बहुत बड़ी बड़ी unlocking आ रही है, ओप्टिज्म में आ रही है। ऐसे कॉइन से आपको बहुत दूर दूर तक कहीं पे भी invest नहीं करना। आप खुद देख लो, सात दिन के अंदर ये कॉइन नाइन परसेंट गिर गया, ये भी नाइन परसेंट गिर गया, ये टेन परसेंट। आर्बिट्रम में भी unlocking आ रही है, एम एन एम एन टी के अंदर देखोगे अट्ठारह परसेंट गिर चुका है। तो ऐसे कॉइन से आपको बिल्कुल ही टच नहीं करना है। ऐसे कॉइन में invest करने से पहले आपको बहुत बार सोचना है। एक्सेस में भी आप देखिए कि सेवन परसेंट का यहाँ पे डंप आया है। तो बाकी मैं आपको कॉइन्स बता दूंगा, मैं रिसर्च करके आपको बता दूंगा, बट एट the end बात वही आएगी कि मैं अभी आपको कोई चार पांच कॉइन सजेस्ट करूं, बट आने वाला जो फोमो है, आने वाला मार्केट किस करवट जाएगा, किस टेक्नोलॉजी को मार्केट एडॉप्ट करेगा, वही जो कॉइन्स है वहाँ पे आपको बहुत बड़ा गेन देखने को मिलेगा। तो अभी के लिए आप सिर्फ और सिर्फ मार्केट को ऑब्जर्व करो और ज़्यादा से ज़्यादा आप यूएसडीटी अपने पास में सेफ रखो, और जो आपने invest कर दिया और लॉस में हो उसको आप इस टाइम कहीं पे भी कुछ भी सेल ना करें, क्योंकि फोमो आ, आ, आपने जो भी टोकन बाय किया होगा, ज़रूरी थोड़ी है कि आपने सिर्फ और सिर्फ एक कैटेगरी का बाय किया होगा कि भाई डोजी कॉइन है तो डोजी कॉइन रिलेटेड ही किया होगा, या फिर आपने जो ये सेट कॉइन है वही किए होंगे। आपने मल्टीपल कॉइन बाय किए हैं तो मैं भी किस आ, आ, किस टेक्नोलॉजी का यहाँ पर माहौल बन सकता है, तो डेफिनेटली आप उसमें भी बेनिफिट गेन कर सकते हो। तो आप अगर लॉस में हो किसी भी कॉइन में तो उसको होल्ड करो, बट नए invest करने से पहले आप थोड़ा सा बच के रहो, आप होल्डिंग रखो। डेफिनेटली मैं आने वाले टाइम में आपको बहुत अच्छी अच्छी जो कॉइन्स है ट्राई करूँगा, जो नया इनोवेशन है वो कॉइन आपको बताने का। Thank you so much.